हेलो फ्रेंड्स, निफ्टी 21,000 पर जूझ रहा था क्लोजिंग के लिए और आज 21,000 के पार तो गया ही और बहुत अच्छे से बंद भी हुआ। 256 पॉइंट की तेजी भी देखने के लिए मिली। आज वीकली एक्सपायरी भी थी निफ्टी की और सबसे खास बात जो डाउ जोन्स की तेजी थी वो बाजार को काम में लानी पड़ी और वो काम कर गई। उसके साथ साथ जो फेडरल रिजर्व ने इंटरेस्ट रेट घटने के संकेत दिए वो काफ़ी पॉजिटिव थे मोमेंटम के लिए और निफ्टी इक्कीस हज़ार एक सौ बयासी पर बंद हुआ। अब देखिएगा इन लेवल्स के आसपास जहां पर निफ्टी है, निफ्टी में तो नहीं लेकिन बैंक निफ्टी स्टॉक्स के अंदर हमें ऐसा लगता है कि अब यहां पर मंदी बनाने का समय शायद आ गया है और यहाँ से अब बड़े प्लेयर्स हल्की फुल्की मंदी बनाएंगे और वो मंदी जो है शायद अब एक अच्छी खासी मंदी के अंदर परिवर्तित होगी। तो हालांकि अभी देखिएगा ऐसा नहीं है कि जिस दिन मंदी बनेगी उसी दिन बाजार टूटे, बट मंदी के संकेत आ गए हैं। निफ्टी ने इक्कीस हज़ार एक सौ बयासी पर क्लोज दिया। अब आप कहेंगे सर दो सौ छप्पन पॉइंट की तेजी आप बात कर रहे हो। देखिएगा बड़े प्लेयर स्मार्टली ऐसे ही करते हैं, सस्ता खरीदो महंगा बेचो, उनका एक गोल्डन रूल है। आप सब टेक्निकल चार्ट देखते रहोगे, वो पोजिशनली खेलते हैं, दो दो महीने तीन तीन महीने की पोजीशंस बना के चलते हैं। और ये देखिएगा मैं आपको पहला रीज़न बताता हूँ। देखिएगा ये जो कैंडल्स अगर आप देख रहे हैं, आ, आ, जो आपके सामने जो स्क्रीन पे जो कैंडल्स हैं, इन कैंडल्स को देखिएगा और इन कैंडल्स के वॉल्यूम देखिएगा, इन कैंडल्स के वॉल्यूम देखिएगा क्या जबरदस्त वॉल्यूम्स थे। बाजार यहाँ पर आकर जो है आराम करने की तैयारी कर रहा था। कंसोलिडेशन तो कोई बहुत ज़्यादा हुआ नहीं कि बहुत ज़्यादा कंसोलिडेशन होके बाजार ऊपर जा रहा है। यहाँ पर वॉल्यूम घटने शुरू हो गए थे और आज की इतनी बड़ी तेजी होने के बावजूद भी वॉल्यूम्स इन कैंडल्स, ये जो कैंडल्स बनी है इन कैंडल्स के लो पे थे। इसका मतलब ये है कि तेजी तो हुई लेकिन बड़े प्लेयर स्मार्टली अपनी पोजीशंस को फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस के माध्यम से मंदी की पोजीशंस बनानी उन्होंने शुरू कर दी है। यानी कि जो भी स्मार्ट मनी है वो अब तेजी नहीं प्ले कर रही बल्कि साथ में एक मंदी की भी शुरुआत कर रही है। अब यहाँ पर इन्फोसिस चला, देखिएगा IT pack पूरा चला आज। इन्फोसिस की बात करें, टीसीएस की बात करें, टेक महिंद्रा की बात करें, सब में तेजी थी। संभाला आज भी फाइनेंस ने, देखिएगा आज भी। अब मैं आपको बताऊं निफ्टी के अंदर अगर बैंक निफ्टी नहीं चलता या फाइनेंशियल शेयर्स नहीं चलेंगे तो नहीं संभाल पाएंगे। तो देखिएगा ये financial shares ICICI bank, Bajaj finance और एचडीएफसी बैंक। और मुझे ये लगता है कि अब ये जो बैंक है ये फुली प्राइस्ड इन है और यहाँ पर अब ये गिरने के लिए बेताब है।
और तुरंत गिरेंगे ऐसा नहीं होता बाजार में कभी आप कहें, बट हाँ पोजीशंस बननी शुरू हो गई। H D F C life, Nestle, power grid, J S W steel और टाइटन कंपनी, ये सब कमजोरी में थे। अब देखिएगा विडंबना क्या है। विडंबना ये है कि भाई जिसने मंदी कर रखी थी ना उसकी मंदी आज घट गई, और जो थोड़ी बहुत बची है वो बाजार में हल्की सी करेक्शन होगी वो काट लेंगे। और मुझे लग रहा है कि अब खरीदने वाले लोग बड़े एग्रेसिवली खरीदेंगे, और जो अब की यार शॉर्ट पोजीशन के साथ हुआ, आने वाले दो से ढाई महीने इवन तीन महीने में आप यही चीज़ बायर्स के सामने देखेंगे। बायर्स को बाजार ट्रैप करेगा, अभी जैसे सेलर को ट्रैप किया। एनएससी की एडवांस डिक्लाइन रेशियो बहुत मजबूत नहीं है, इतना बाजार चलने के बावजूद भी एडवांस डिक्लाइन रेशियो आप देखिए कोई मजबूत नहीं है। दूसरा कारण भी आपके सामने आ गया है, क्योंकि स्मॉल कैप इंडेक्स पहले ही लीड कर चुका था। बाजार में जो लेगार्ड था वो IT shares थे। अब IT shares में जान आ गई है क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट घटेंगे, लेकिन ये IT company के शेयर सस्ती वैल्यूएशन पे नहीं है अभी भी, my dear, ये समझ लेना, ठीक है जी। लार्ज कैप IT आपको फिर भी ठीक मिल जाएगी, मिड कैप IT में सस्ते नहीं है शेयर्स। अब टेक महिंद्रा चार परसेंट चला, एल टी एम माइंडट्री चला, इन्फोसिस चला, विप्रो चला, एच सी एल टेक चला, पांचों IT shares हैं जो ऊपर है आज। उसके बाद IndusInd bank, Bajaj finance, Bajaj Finserv, UltraTech और महिंद्रा एंड महिंद्रा। मुझे व्यक्तिगत रूप से ऐसा लगता है कि भाई ठीक है, टेक महिंद्रा ये वगैरह थोड़ा और चल जाएंगे, बट यहाँ पर कोई ऐसा नहीं है कि कोई यहाँ पर शेयर्स खरीदेगा तो वो जो रिटर्न्स हैं वो बहुत बेहतरीन यहाँ पर इन प्राइस पर बनने वाली है। एज ए इन्वेस्टर बात करूँ, और देखिएगा इन्वेस्टर्स का जो व्यू है वो थोड़ा सा लेट कंप्लीट होता है, और, और ट्रेडिंग जो एक्टिविटीज़ हैं वो जनरली मोमेंटम के साथ प्ले होती है, तो मोमेंटम अभी तेजी का ही है। लेकिन मुझे लग रहा है कि अभी आने वाले समय में बहुत जल्द में आपकी मोमेंटम खत्म होता हुआ देखेंगे तेजी वाला। Power grid, H D F C life, national India और सिप्ला, ये सब कमजोरी में थे। निफ्टी बैंक भी 640 पॉइंट की तेजी करता हुआ। अब देखिएगा तेजी में मंदी की बात अगर हम करें तो ये हमारा कॉन्ट्रा व्यू है, बट मेरा कॉन्ट्रा व्यू है यहाँ पे। अब देखिएगा यहाँ पर भी मैं आपके साथ करूँ, जब निफ्टी बैंक चला था तो वॉल्यूम देखिए, तीनों ग्रीन कैंडल के वॉल्यूम देखिए, आज की ग्रीन कैंडल का वॉल्यूम देखिएगा, इन कैंडल्स का 60 से 70% वॉल्यूम है। ये इंडिकेट कर रहे हैं कि इसका मतलब कि बाजार में यहाँ पर ये जो मूव था ये सेंटिमेंटल था जो डाउ जोन्स की वजह से आया, और आज ऊपरी लेवल पर भी निफ्टी बैंक नहीं चल पाया। तो अब यहाँ पर क्या है कि जो ये जो मूव कराया गया था, ये जनरली जितने शॉर्ट पोजीशन बच गए थे वो सब कट गए आज। और मुझे पर्सनली ऐसा लग रहा है कि जो शॉर्टर्स थे उनका आज पेशेंस जवाब दे गया और सौदे कट गए, और बड़े प्लेयर्स ने वहीं पर बढ़िया प्रीमियम पे अपने सौदे बना दिए हैं।
H D F C bank और जो एक यूफोरिया उसके चक्कर में बाइंग भी बहुत थी। एक तो जिनकी शॉर्ट्स थे वो बाय कर रहे थे अपनी पोजीशन को कवर करने के लिए। एक दूसरा जब इतनी तेज़ी होती है, रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात होती है और जो मीडिया पे चल रहा है भाई उसको देख के सब आंख बंद करके बाइंग कर रहे हैं। और मैंने भी जैसे पिछली वीडियो में कहा कि भाई जब सबका पैसा टेबल पे आ जाएगा, पूरी लीवरेज पोजीशन होगी, तब बाजार करेक्ट करेगा। तो अब इंतजार करिए, बट ये खरीदने का समय बिल्कुल नहीं है। खरीदने का समय होता है जब चीज़ सस्ती मिल रही होती है। H D F C bank, I C I bank, Kotak Mahindra, IndusInd bank, S B I. हालांकि ऐसा नहीं है हमारे पास शेयर्स नहीं है, हमारे पास शेयर्स हैं, लेकिन मैंने भी आपको जैसे पिछली वीडियो में बोला कि वैल्यूएशंस वाइज हमने ठीक रखे हैं, बाजार करेक्ट होगा तो हमारे शेयर भी करेक्ट होंगे। AU small finance bank, IndusInd bank, ICI bank, Kotak Mahindra bank, Punjab national bank, Bandhan bank, H D F C bank, I D F C सब तेजी में थे। अब यहाँ पर जो पूरी अभी जो निफ्टी बैंक आज चला है, इसमें जो मेन लीड कर रहा है जो शेयर है वो आईसीआई बैंक जिसने लीड किया है, दूसरा कोटक महिंद्रा बैंक, तीसरा H D F C bank. ये लार्ज कैप जो शेयर्स हैं वो चल रहे हैं। आज एफ आईज के डेटा को देखो। अब आपको एक चीज बताऊंगा, ध्यान से समझिएगा। पैंतीस सौ सत्तर करोड़ की बाइंग, डी आईज की भी बाइंग। अब ये देखो एफ I eyes की इंडेक्स ऑप्शन जो बेची हुई उन्होंने दो लाख चालीस हजार के करीब है, two lakh thirty eight thousand two seventy five. आप सोच रहे हो कि अभी ये इतना ही फिगर पिछले महीने का भी है। ये जो ऑप्शंस एफ I eyes ने बेची हैं इनमें बहुत बड़ी फिगर ऐसी होगी जो अभी मतलब रोल ओवर में जाएगी या रोल ओवर में आ चुकी है। अब ये बताइए क्या एफ I eyes खाली कॉल ऑप्शन बेचते हैं या पुट ऑप्शन बेचते हैं? दोनों बेचते होंगे। एक ऑप्शन उनकी जीरो हो गई, लेकिन एक ऑप्शन फंसी हुई होगी उनकी, चाहे कॉल फंसी होगी क्योंकि जो कॉल बिकी हुई है। और ये लगातार कैश में खरीदते जा रहे हैं। और अब देखिएगा ये इंडेक्स फ्यूचर्स भी बेचना शुरू कर दिया इन्होंने, क्योंकि फ्यूचर में प्रीमियम अच्छे हैं, उधर से स्टॉक फ्यूचर्स भी बेचना शुरू कर दिए। और इंडेक्स तो ऑप्शंस तो ये बेच के बैठे हुए, इतने बढ़िया तरीके से इनकी ऑप्शंस बिकी हुई है कि अब इनको बाजार तोड़ना इनकी मजबूरी है, क्योंकि इनकी जो पुट ऑप्शंस हैं वो तो सब जीरो हो गई हैं या बहुत ही नॉमिनल वैल्यू पर हो गई हैं। अब कॉल साइड की जो ऑप्शंस हैं उनमें इनको प्रॉफिट कमाना है, तो उसके लिए बाजार को बेचेंगे। और बाजार बेचने के लिए इन्होंने क्या किया, पहले बाजार खरीदा है। और मैं एक सिंपल सी बात बताता हूँ, देखिएगा अगर किसी भी व्यक्ति को आप दूसरी मंजिल से ऊपर से फेंकेंगे, या मैं फेंकना इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो बड़े प्लेयर्स हैं फेंकते ही हैं, ठीक है जी, मैं उनकी भाषा में बात कर रहा हूँ। तो जब ये बड़े प्लेयर्स अगर किसी को दूसरी मंजिल से नीचे गिराएंगे तो उसके हाथ पैर टूटेंगे और कुछ नहीं होगा, वो फिर खड़ा होकर तंदुरुस्ती के साथ दोबारा आ जाएगा। लेकिन इन्होंने ये बहुत दिनों से आजमा रहे थे, पिछले एक डेढ़ साल से, हर बार यही हो रहा था, दूसरी मंजिल तीसरी मंजिल। अब क्या एफ आईज ने बाजार को खड़ा कर दिया ग्यारहवीं मंजिल पे, और ग्यारहवीं मंजिल से जब बाजार गिरेगा ना तो सबसे पहली बात क्या होगी, बाजार में सबके पैसे खत्म कर देगा। मैं ये नहीं कह रहा कि यहीं पे आज ही रुक जाएगा बाजार, बट बाजार जो है बहुत क्लोजली, मतलब आप देखने की कोशिश करेंगे बहुत ही जल्द आपको बढ़िया वाली करेक्शन जो है देखने के लिए मिलेगी। और वो जो करेक्शन होगी अब क्या सब में होगी, small cap, mid cap, large cap में। और यहाँ पर अगर हम देखें तो पुट कॉल रेशो सब लोग ऑप्शंस में है अभी, और ऑप्शंस के अंदर जो पुट राइटर्स हैं, जो पुट राइटर्स हैं अगर उनको देखें तो पुट राइटर्स पुट लिखने के लिए तैयार नहीं हो रहे थे दो दिन पहले, और अब फिर पुट राइटर्स एग्रेसिव हो गया। तो पुट राइटिंग जबरदस्त है निफ्टी में भी और बैंक निफ्टी में भी, हालांकि अभी रेशियो एक से कम है, लेकिन ये कम इसलिए क्योंकि जो स्मार्ट मनी है उसको पता है कि अब क्या पुट नहीं बेचनी है, क्योंकि उनको अब क्या बाजार नीचे लेके आना होगा। तो इस महीने के एक्सपायरी तक आप बाजार को सॉफ्ट होता हुआ देखेंगे, यानी कि जो पहला हफ्ता था वो हम बहुत अच्छी तेजी में देख चुके हैं दो पिछले शुरू के दो हफ्ते। अब जो अगली दो एक्सपायरी है वो मुझे लग रहा है कि क्रूशियल होंगी, और मुझे लगता है सबसे लास्ट वाली, क्योंकि अगर बाजार गिरना भी शुरू होगा ना तो इतनी शॉर्ट पोजीशंस हैं जो बच गई हैं अभी भी, वो तो एक हफ्ते भाई है उनको कवर करने में लग जाएगा। और स्मार्ट मनी यही करती है कि भाई बाजार को खरीद लें और बेचने के लिए जब जाएं तो कोई बेचने वाला खरीदारी ना मिले, खरीदार कब मिलेगा, जब शॉर्ट पोजीशन होंगी तो वो अपनी कवर करने आएंगे, या बाजार में एक यूफोरिया बनेगा तब खरीदने आएंगे। तो ये सिनेरियो मैं एक आपका साथ साइकोलॉजिकली बात कर रहा हूँ। डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज ने ये जो है बेनिफिट जो है बड़े प्लेयर्स को दे दिया, तो अभी भी thirty seven thousand two hundred पे ट्रेड कर रहा है और ब्रेंट क्रूड थोड़ा सा ऊपर की तरफ जो है मूव कर रहा है। जब रेट ऑफ इंडस्ट्री कम होगी तो भाई सब जगह मूवमेंट आएगी, और फिर ये कहेंगे कि भाई अगर इंडस्ट्री नहीं ग्रो करना है तो भाई ब्रेंट क्रूड तेल की भी तो डिमांड आएगी ना, तो वो भी रीज़न है। और इंटरेस्ट रेट सस्ता हो जाएगा तो लोगों पास खरीदने की परचेजिंग पावर बढ़ेगी, तो वो भी एक रीज़न है ब्रेंट क्रूड में बढ़ने का। अब ऑप्शन चेन में तो क्या कहूँ भाई, ऑप्शन चेन देख के तो लगता है मंदी हो ही नहीं सकती। ऑप्शन चेन देख के तो देखिए इक्कीस हज़ार एक सौ पे क्या पुट राइटिंग हुई है भाई सब, ninety six thousand contract, twenty one thousand two hundred पे भी पुट राइटर्स। तो ये पुट राइटर्स जो हैं ये अगर इंस्टीट्यूशंस हैं तो बाजार आना नहीं नीचे बिल्कुल। बट मुझे लगता है कि ये जो आज का मूव है ये वास्तव में एक लालच वाला है, लालच दिखाया जा रहा है तेजी का, और ये जो तेजी का लालच है ये मुझे लग रहा है बाजार को ट्रैप करेगा। तो यहाँ पर जिस तरीके के व्यू हमारे हैं भाई वो इंडिपेंडेंट है, कोई भी ट्रेडर ले अपने फाइनेंशियल एडवाइस सलाह लें, उसका निवेश करें। बैंक निफ्टी में अड़तालीस हज़ार की कॉल पे फिर भी राइटिंग आपको आ गई नज़र।
लेकिन पुट राइटिंग देखेंगे तो forty seven thousand five hundred पे नाइन्टी फाइव थाउज़ेंड कॉन्ट्रैक्ट है, एक लाख उन्नीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट है। हर स्ट्राइक प्राइस के ऊपर पुट राइटिंग है, यानी कि तेजी वाला तो ये मान के चल रहा भाई बाजार को कोई तोड़ ही नहीं सकता आज की डेट में। और बस यही होता है, तेजी में मंदी का एहसास, मंदी में तेजी का। तो बहुत समय के बाद, अभी तक तो मैं जैसा व्यू था वैसा रख रहा था, अब क्या मैंने आउट ऑफ द बॉक्स आपके साथ एनालिसिस किया है। आउट ऑफ द बॉक्स ये है कि डेटा अभी भी मजबूत है, लेकिन अपना व्यू जो है अब तेजी में मंदी का एहसास है और लगेगा समय बनाने के लिए टाइम मिलेगा। कोई भी पोजीशंस मंदी की बनाए तो भैया अपने फाइनेंशियल एडवाइस ला लें, पर मुझे ये लगता है कि भाई जो भी बनेगी वो धीरे धीरे बनाने का समय है, ये नहीं कि सारी पोजीशन एक ही बार डाल दो। तो इस वीडियो के अंदर बस केवल इतना ही। वीडियो आपको कैसी लगी जरूर से जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए। फिर आपको लास्ट में एक बात बोल रहा हूँ, कोई भी निवेश करें, डिसइन्वेस्टमेंट करें, यानी कि शेयर खरीदे हुए बेचें, कोई भी एफ एन ओ में मंदी की पोजीशन बनाएं, तेजी की पोजीशन बनाएं, कोई भी कॉल स्प्रेड लें, ठीक है जी, कोई भी पुट स्प्रेड लें, कोई भी स्टेंगल बेचें, कोई भी स्टार्डल बेचें, स्टार्डल खरीदें, स्टेंगल बेचें, कुछ भी करें भाई अपने फाइनेंशियल एडवाइस ला लें। वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल पर्पजेज के लिए थी। आपको एक ऐसी लगी जरूर से जरूर मुझे बताइए। मेरी जो राय है बाजार पे वो जरूरी नहीं मैं ठीक हो, बट मेरी जो राय है वो मैंने आपके साथ व्यक्त की है। जो डेटा पॉइंट्स है उसके हिसाब से अभी भी तेजी लग रही है, बट मैं साइकोलॉजिकली अगर सोचूं तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जब सब कुछ सब कुछ हरा हरा दिख रहा होता है तो उसमें कुछ ना कुछ ऐसी भी पिक्चर होती है जहाँ पे कि बड़े प्लेयर्स हरियाली में जो है जो है खून की नदियाँ बहा देते हैं। तो इस हरियाली में मुझे कुछ जो है अब थोड़ी सी जो है चिंता हो रही है कि अभी तक तो ठीक था, लेकिन अब जिस तरीके से यूफोरिया बना है वो थोड़ा सी चिंता की बात है। और यूफोरिया एक दो दिन में नहीं ब्लास्ट होता, उसमें कुछ समय लगता है, बट जब वो यूफोरिया टूटता है ना तो मुझे लगता है कि भाई मैंने 2008 देखा है, तो मैंने देखा कि भाई किस तरीके का पेन रिटेल इन्वेस्टर्स का होता है। और जो इन्वेस्टर्स 2007 की चोट खाए थे ना, वो अब 2021-22 में वापस लौटे थे। और लोग शेयर बाजार, और उसमें से बहुत सारे लोग तो जो शेयर बाजार का नाम ही नहीं लेते, वो कहते हैं सट्टा बाजार है। और वो ऐसे इंसिडेंट्स जो है वो होते हैं पाँच सात साल दस साल में एक बार। फिर कोविड में देखिएगा बाजार गिरे थे तो वहाँ पे भी क्या हुआ था, बाजार इतना तोड़ दिया था कि उसका कोई लॉजिक नहीं था, लेकिन टूटा था इरेशनल, जब सबके सौदे कट गए भाई बाजार वहीं से चलना शुरू हो गया। तो ये बाजार की फितरत है। तो उतना बड़ा फॉल तो हम नहीं एक्सपेक्ट कर रहे ना 2007-8 वाला और ना 2020 वाला, बट एक अच्छी खासी करेक्शन है ऊपरी लेवल से हम एंटिसिपेट कर रहे हैं। और बाजार में इस बार जो भी करेक्शन आएगी वो ब्रॉड बेस आएगी, सभी सेक्टर में आएगी। जैसे अभी आपने दो महीने पहले देखी थी तो वो खाली इंडेक्स में थी, बाकी स्मॉल कैप मिड कैप अच्छे चल रहे थे, बट अब क्या जो भी करेक्शन आएगी वो सभी जगह आएगी, ऐसा मुझे लगता है। वीडियो में जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.